दर्शिको नमस्कार बाल संसार कारेक्रम में आप सभी का स्वागत है हम बच्चों से अक्सर ये सवाल करते हैं कि बड़े हुकर वो क्या बनना चाहते हैं और इसी लिए वो भी सोच में पढ़ जाते हैं कि बड़े हुकर उनके लिए बेस्ट करियर आप्शन कौन सी रहेगी किस फिल्ड का चुनाव वो करें हम बड़ी बड़ी बाते करते हैं स्वच परियावन को लेकर सुद्रिड समाज को बनाने को लेकर लेकिन इन सभी बातों को हम अपनी जिन्दगी में कितना करियानवित करते हैं ये बड़ा सवाल रहता है आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्ती थें एक ऐसी ही महमान जिन्होंने अपनी पढ़ाई के साथ साथ अपने करियर की तरफ भी ध्यान दिया है और प्रकृती के प्रती जो प्रेम है उसको भी बरकरार रखा है तो तहे दिल से स्वागत करना चाहेंगे दिल्ली पब्लिक स्कूल चंडिगड की प्लसवन की छात्रा सुहानी शर्मा का सुहानी कारिक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो काफी सारी बातें हुई कारिक्रम की ओपनिंग ही हमने की परियावन से, सुद्रड समाज से तो आप एक नई सोच लेकर आई हैं समाज में और हम अकसर देखते हैं कि जो गोबर है, गोबर का प्रेयोग हम बड़ी तरह से करते हैं हम चाहें क्योंकि पवित्र माना जाता है गोबर को तो हम लिपाई Μशा उसका उपयोग करते हैं या फिर गोबर की उपले बनाए जाते हैं या हम करें बात झालंतों, और भी कई तँरह से प्रियोग जैपर लेगे थे, जैपर में हमारा paternal house है, तो वहां पर मैंने देखा कि उनकी क्रेमेशन वो कावडंग लॉक से साथ कर रहे थे, इंस्टेट अफ की लक्रिया जो हम देखते हैं, तो मैंने थोड़ा पूछा एं मुझे पता सला, कि जैनरली एक क्रेमेशन, एक बॉड़ी के पर इनकी life span 400 years होती हैं, पर इनने हम 15-20 साल पर काट लेते हैं बिस अपने खुद की selfish use के लिए, तो मैं तोड़ी रिसेर्च के पता चला, कि ये cow dung logs होता है, there are much cleaner and greener resource of energy as compared to wood, क्योंकि दो रिजन्स हैं, एक तो रिन्यूबल क्योंकि इतना गोबर प्रड्यूस होता ही है daily and दूसरा, इसकी जो calorific value है, मुदब कितनी heat प्रड्यूस कर सकती है वो भी जात है, तो इसले हमें बस 250-300 kg of cow dung चाहिए होता है, to cremate a single body and the emissions होता है, इसको burn करने पर वो भी कम होता है, तो जो महाली वाली गवशाला है, मैं पूछा था तो उन्होंने मुझे बता है कि हरोज approximately 5 ton गोबर प्रड्यूस हो जाता है, काफी तो वो वर्मी कंपोस्टिंग में उसकर लेते हैं and to make pot chan diyas, पर अराम सी 3 ton in cow dung logs के लिए spare कर सकते हैं, तो जब मैंने यह idea दिया, तो they were very encouraging and they said कि हम बिलकुल try करेंगे, बिलकु तो इसलिए मैंने रिसर्च की, अपने थोड़ी पेरंस की भी help ली कि कहां से कर सकते हैं and finally हमने पत्याला में एक manufacturer ढूंद लिया, जिन्होंने हमें यह machinery बना कर दे दी and जो funds थे वो मैंने raise करने की खुद कोशिच भी की थी, मैंने काफी corporates को emails देखी दी and काफीयों का reply भी कि अपी बन है आगांता थाखी बना की जो मेंने आदे इखी पर थालिग है, कुद लिग के साथ बलोंगी करमितो से में अपने नियूब उपूंद खूडे दे दिंगे भी के जैया कर दूरी से उछरे में मैंने तो जहिए कुद इसे भी कोश्री बनके चार रिए तो बहुत कम टाइम, 3-4 मंथ का टाइम है और इतनी जल्दी आपने सोच भी लिया, रिसर्च वर्क भी कर लिया, और काफी आगेता का आप पहुंचुगी, तो प्रकृती से ये जुड़ाफ पहले सही था, या फिर जब वो इंसिदेंट हुआ, तो एकदम से जहन में आया आ अगर को अपना सेग्रिगेट नहीं कर रहा था गीले सूखे में तो हमने बताते थे क्यों करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, तो हम वो सारा देखते थे थे, तो बीच बीच में वहां पर भी चकर डल जाता था, फिर हम रिकावरी मटेरियल फिसलिटीज में भी जाते थे, तो वहां पर मुझे पता चला कि हमारा जो वेस्ट होता है, उसे काफी एफिशेंटली मैनेज करना चाहिए, वहां हमारे पूरे लांड फिल्स भार जाएंगे, जैसे हम आज कर माउंटिन्स देखते हैं, तो वैसे हर जगा होने लग जाएगा, तो तब से मेरे दिमाग में चलती रहती थी, पर जब मनें के जा सोचा एवज देखते हैं, यह तो बहुत ही अच्छा स्विशन है, यूँकि आपको बते हैं, जो हमारा लुध्याना में अप्रॉक्सिमिल्टी तीन सु टन गोबर प्रोड्यूस हो जाता है, जो भी गोबर होता है, जो भी गोबर होता करने के लिए solutions ढूनने पड़ेंगे, तो इसलिए जब मैंने कावडंग लॉक्स की बारे में सोचा है, यह कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, तो इसलिए फिर मैंने इनिशन होता है, क्योंकि इतनी easy नहीं होता है, कहना और सुनना इतना easy है, उसको work मेलाना बहुत मु तो वो भी जा सकती है, तो वो मिशिनरी को ढूंडे में कितना ताइम लगा और उसे जो लकडी बनती है, वो कितने ताइम में बनके यार हो जाती है? तो थुझा थुरा ताइम तो लगा ढूदने में में बच्छ प्रॉपर क्योंकि मजे रिसर्च करने पड़े हैं कौन सी मशीन हैं कौन से अफोरडबल मशीन हैं तभी हमारी मशीन जो है वो 75,000 फिर 1 लाक के बीच में है अब हमारी जो मशीन है वो पूरी आटमाटिक है लिए समी आटमाटिक है तो इसमें सबसे पहले ऊपर गोबर जाता है तरन होता है फिर नीचे जाता है और एक राक मोटर जो आगे जाता है एक साचा साय जिसमें बहुत है निकल जाता है तो पहले जो मारी मशीकीन थी ना उसका जो साचा था वो काफी बड़ा सा तो काफी बड़ी बड़ी लॉग जा रही थी जब नों से बात की तो जो उसको सूखने में चार पाच दिन लग ते विच कर सकते हैं तो मेक कावडंग लॉग जा रहा है आपके काम को काफी अप्रिशेट किया जा रहा है स्कूल में हो या फिर आपके आसपास के जितने भी लोग है तो आज पूरा एप्रिशेट कर रहा है कि अच्छी सोच लेकर आपाई है और एक नया तरीका अपने दूनने का मेरी एक CBSE के साथ इंटर्शिप होई थी स्कूल में सिस्टेनिबिलिटी अक्सलेटर तो वहां पर हमने इस्टेनिबिलिटी के आसपेक्स को देखा था एंड मैने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पर फोकिस किया और उसने मुझे काफी बेनेफिट दिया काफी सारी स्किल्स की प्रेजंटेशन स्किल्स मेरा अंदर इंकलकेट की रिसर्ट स्किल्स अनलिस तो मैने रालाइस कि अगर मुझे इतना बेनेफिट किया तो मेरे बाकी फेलो स्कूल में इसको भी काफी करेगा तो इसलिए मैने उसकी बेसिस पर सिस्टेनिबिलिटी लीडर्स प्रोग्रम तो इसलिए प्रोग्रम अनलिस एक बेसिस अनलिस अनलिस एक बतः दुट्टि इंटल्स में इस ब्लाइग करेंगे तो जब दूर्स यथा वारेगे बानलेगे लिए चांपेंस कर रहे तो लोग अनलिय उसके एक करना बंद कर गए तो मिनने रेलाइस कि अगर रहे तो we can actually sustain efficient solid waste management practices इसने मैंने ये start किया था प्रोग्राम तो इस प्रोग्राम में एक तो हमने लाइब वेबिनार्स रखे हैं आफ लाइन भी रख रहे हैं ओनलाइन भी जहां पर हम बचों को solid waste management के बारे में इंट्रिड्यूस करेंगे and sustainable waste practices क्या होती है उसके बारे में बताएंगे और उसके बाद मैंने रेलाइस किया जो मैंने फील्ड विजिट्स की उससे मुझे काफी पता चला रिक जो पेपर पर भी पता चलता है है इन बच्चों के लिए तो अभी हमारे अप्रॉक्सिमिटी थाउजन स्टुदेंस इंरोल होगे फ्रम महाली हो चुके हैं हमारे लाइब वेबिनार्स भी हो चुके हैं हमारे थोड़े स्टुदेट करेंगे अपने कहां कि आप एट से लेकर 12 तक के बच्चों को इसमें शामिल कर रही है और थाउजन से ज्यादा जो स्टुरेंट्स हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर चुके हैं अलग लग फेजी हैं तो स्टुडी के साथ इसको मैनेज करना पढ़ाई को मै अपने स्कूल ताकि बच्चे पूरे उनका ध्यान यहां वहाना जाए उनकी कॉंसेंट्रेशन खराब ना हो और अपनी पढ़ाई के साथ इस काम में भी वो ध्यान दे सेके हैं तो हमने स्कूल ताइमिंग ही रखे हैं अभी हमने 20 स्कूल पर फोकिस किया है मोहाली में तो ह अभी हो चोका है अभी एक उफलाइन वेबिनार भी होगा तो वह इन अभी थिर्टी फर्स को एक स्केचूल ने जो सब्टेंबर में सब्सक्राइगा तो वहां पर हमने वह फील विजिट भी और गनाइस की हुए है तो दो गंटी का ही काम है तो डिफर्न दिफर्न अभी एक एक बारी पर हो जाए और थर्ड वीक में हम थोड़े मिशन बेस्ट चालेंजेस देंगे बच्चों को जहां पर थोड़ा अपनी जो उन्होंने सीखा है वह साथा प्रिजन करेंगे तो फॉर्थ वीक वह कोई भी परस्नल ग्रोफ शेर करेंगे और हम उनके जो अग्रे पर थे लिए खामुष उनको भी हम अरी रजिस्टेशन अभी चल रही है तो आभ हमारी 50 मेंटर्स रेजिस्टर होगे वह जो फॉफली और ऑर भी रिजिस्टर तो मैने थोड़ी टॉक्स भी दी थी पंजाब उनिवर्सिटी मैं कि हम थोड़े और लोगों को will grade assignments and then उसके basis पर top 100 students will be selected for the advanced program तो उसमें और लाइफ वेबिनार जोंगे and then उसके साथ साथ हम जादा बीप में चले जाएंगे मतलब हम stakeholders के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या लोग किस चीज में associated है क्या डिफरेंट आक्टिविटीज होती है हम business proposals बनाएंगे तो वो सारी चीज है तो थोड़ी और advanced चीज है top 100 students के आपका 8 weeks का ही ये प्रोग्म है और लास्ट जो आठवाँ वीक होगा उसमें ये सारी चीज होगी तो काफी लंबा प्रोसीजर बताया आपने step-by-step परे अच्छे से चले जैसे आपको शुरू से experience है इन सब चीजों को manage करने का तो management बहुत पड़ा एक टास्क रहता है और अगर आप छोड़ा साभी लूपोल छोड़ देते हैं तो वो सारा काम आपका fail हो जाते है तो गाइडलाइन के इससे लिए कौन आपको motivate करता रहा किसका हाथ रहा है I think मेरे parents दोनों बच्पन से काफी अच्छे से मुझे मोटिवेट करते हैं मेरे महमा का यह है कि उनको लगता है कि ठीक है ताइम जो है वो बहुत कीमती है उनका favorite line है कि time जो चले जाता है वो बापिस नहीं आता है उनकी favorite line नहीं आई है तो जब भी मैं कुछ भी करती है मानम में थोड़ा time waste कर लिया तो मुझे पस यह समझा दी है कि अगर TV भी देख रहो तो थोड़ा आदे घंटा देख लिया ब्रेक के लिए देख लिया यह नहीं कि बस देखते जाओ वो इतनी स्रीक नहीं है कि वो बोलेंगी कि नहीं यह सारी चीज नहीं करी एडिक्शन किसी भी चीज की पुरी है तो इसलिए उन्हें हमेशा समझे बताया कि time management बहुत जादा important है कैसे आप अपना time manage करो किस किस चीजों में डालो किस किस activities वो काफी important है तो इसे मेरे like innately अंदर बस के थे वाली बात है तो that also help me in organizing यह सारी चीज है तो उससे भी मज़े काफी मदद मेले तो बहुत सारे लोग है जिदो ने पेपर पड़ा होगा आपके काम को देखा जो प्रोग्रम है उसके बारे में भी जाना होगा लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो पूरी तरह से इंफोमेशन नहीं ले पाई होगा तो कोई आपने साइट जनरेट की है कि जहां पर पूरी इंफोमेशन ले सकते हैं कर कोई जुड़ना चाहता है इसके साथ या कुछ और करना चाहता है तो कोई साइट है जिससे वो जानकारी पूरी ले सकते हैं हमने एक साइट भी बनाई है इस प्रोग्राम के लिए तो उस पर हमने सारी सारी इंफोमेशन डाली होगा हमने पूरा बाउथ प्रोग्राम एक्स्प्रें किया वो सारा इंडेफ्थ एक्स्प्लेइन किया हो है मैंने काफी ब्लॉग्स भी डाले है वो बच्चों के लिए हैं कि अगर उने रिसोर्स चाहिए हो का भी रफर करने के लिए तो वो भी हमारे वहीं पर है मैंने अपने थोड़े पेपर्स भी अभी एक मेरा पब्लिश वाया है यूजर स्टडी जो मैंने वेस्क्लेक्टर्स जनरेटर्स एंड यूल्ब एंप्लोई के साथ किया थी अभी एक इंटरनाशनल जोर्नल में भी पब्लिश हो गया सब्सक्राइब में भी कर देंगे एंजादा लार्ड स्केल पर हम कर पाएं होफिली यह वाला प्रोग्राम तम और इंडरोल्मेंट्स ले लेंगे तो अभी थाउसन तुडिंट्स होगे तो होफिली और होते रहें जैसे जैसे यह प्रोग्राम करता है सुहानी एक्षली बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है लोगों को पब्लिश करने में पेपर को पहले तो पेपर लिखना एक बड़ा टास्क है और जिन्होंने रिसर्च वर्क किया है वो अच्छे से जानते है कि किना मुश्किल काम है और फिर पब्लिश अगर वो जाए तो और भी अच्छी बात है तो इसके लिए तो मुबारक बाद आपको देना चाहें और आपने कहा कि प्रॉपर गाइदेंस मिलती रही पेरेंट्स के थ्रू मोटिवेट आपको करते रहे पढ़ाई को आपने साथ में चलाय रखा आप से जाना चाहेंगे आपके शौक क्य 10th grade में मेरे बोज में 99.0% अगये थे तो इसके लिए काफी खुछ थी तो इसके लिए काफी खुछ थी तो इसके पढ़ाई ना मेरे ममा ने सबसे उपर रखी है तो शी जो भी चीजे कर रहे हो अच्छी बात है पर पढ़ाई को कभी भी नहीं भूला तो पढ़ाई तो ब करने लग जाता है तो मैं ट्राइ करती हूं कि कंसिस्टेंटली पढ़ते रहा हूं हरोज पर वस वही पढ़ाई तो अच्छी से चली रही है कितने आर्स आप अपनी पढ़ाई को देती है जब बोड चल रहे थे तो तब दिसेंबर में हमारे चुटियां स्टार्ट होगी अधर हम बढ़ाई में तो वहां तो मैं पूरे दिनी पढ़ाई में देरी थी पर फिर थोड़ा बीच बीच में जैसे मैं स्क्वाश केलती हूं तो फोड़ा बीच में एक्सराइस के ताइम रख एथा था य। मैंने रालाईस कि जब मैं बस पढ़ाई करे थी पहले एक आपने पर भार पार्क में रानिंग के चले जाओ तो मैं वो सारी सीज़े करने लगी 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 तो थोड़ा लगी लगी तो इसे काफी बहतर हो गया था मेरी सिस्टर दोनों टेनस केलते थे बदन हमारे किसी फैमिली फ्रंड ने हमें स्कॉष पर इंट्रिद्यूस किया तो मुझे काफी मसा ने लग गया स्कॉष में तो इने वहां पर शिफ्ट कर लिया एंड मैंने सेवंध एन एंध ग्रेड में स्कूल नाशनल गेम्स भी खेल पढ़ाई में टॉपर है और अगर नेचर के लिए बात की जाये तो उसमें भी टॉपर ही है तो इतनी सारी चीज़ें साथ में लेकर चलते हैं और घरवालों का बीहीविर किस तरह का रहता है कि हां सुहानी आपने अपनी हेल्थ पे ध्यान देना है तो आप अपनी बीच्चों है तो मानती नहीं आप गेम्स खेलोगे फ्रेष कर देने के लिए से तनी देर से आप अप्प्यूटर पर पढ़ां नहीं चुरू कर दोगे इसे बच्छों को आप अपना बालान स्पयार उन्हाया लाक्टॉप्स है इच अब हमें यूस्टो करना ही जितना हम ट्राइ कर सकते हैं वोइड करना हमें वोइड करना चाहिए बीच में कोवेड के दुरान मेरे चश्मी भी लगे थे में अपने काफी प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि पहले तो मैं आइडेंटिफाइन कर पा रहे थी क्यों हो रहा है काफी जादा है की अपने पर्णी का भी दूर और कि अबहार का रहे यहां कि आपने लिडिये के बाहर दूर दूर देखो और आखिए कुछ आखिअर लाज इसरे कमएं और इस शारे राईस कि आपो अवार्स प्रॉब्लम का नागो की जरूरत है तो इसलिए फिर मैंने वोई किया कि ऑनलाइन को लिग जैसे जा मैं रिलाक्स कर रही थी रादर दर मुवीज देखना मैं कुछ कुछ गाने सुनने लगी कोई पॉडकास सुनने लगी रादर दर अपनी आइस को एक्ज़र्ट करना क्योंकि मैंने इस्पैसली र क्योंकि कोविद की दुरान जैसे कोविद खातूम मैं जाने लगे वो खुदी बहतर होने लगी तो पर प्रीबोट्स की दुरान थोड़ी फिरसे होगी थी पर मैंने ट्राइ करती रही कि स्किपिंग करते रहूं घर पर तो बैस होई जी बहुत अच्छा लग रहा है आप आप से बात करके और हम कारिकरम की जब हमने शुरुआत की हमने कहा कि बच्चों सवाल किया जाता कि बड़े होकर आप क्या बनना जाते हैं तो बच्चों की जो मैंटलिटी वही बन जाती है वो भी सोचना शुरू कर देते हैं कि हम क्या बनेंग हम डॉक्टर बनेंगे इं computer science and English, so I really love physics, so I definitely have to do some research work but I also love working with the community, so I have to do some research work in physics that will help the society as a whole to get better and it can help motivate other people as well and inspire other people as well, so this is not a particular profession in my mind, I just have the idea of what I want to do, I want to help people and make their lifestyles better and make them feel better. The kids say they are very gentle in their nature, sometimes the mind is here and the mind is there so parents guide the children to say that it is not good, it is good, do not do this, so if you want to opt your career and you will believe the suggestions of parents or you have set your mind, parents will guide you to say that and you will choose your job. My parents were not so possessive and that they have to do this, they have to do this, they have to leave me and they have to leave me all the way, obviously the guide is to do this, but they have to listen to me but they have to listen to me fairly and they have to do this, as a child you have to have half knowledge and little knowledge can be extremely dangerous. So if I said that I should not work for physics and chemistry because I am passionate about physics and chemistry, so they have to choose me, so they have to choose me. I hope that if I talk about humanities because I am interested in arts and economics and political science, they have to explain why they also choose me. So they are very fair in that sense. So they have to pressure me वो हमेज़ा मेरी बात सुन लेते हैं and then उसके हसाब से मुझे गाइड करेते हैं तुमाम पेरेंट्स को कि अपने बच्छों को सपोर्ट करें पर तिल एक्सेंट ही कि आप बिलकुल अपना पूरा प्रेसर बच्छों पर मठ डाले क्योंकि उनकी भी बात सुनों अगर बच्छे को इंट्रेस्ट है तो उसको मजा भी आएगा इस बेटर तो गेट लस्पीड वाइल दूविए वाइल दूविए वाइल दूविए रदर दन वाइल दन वाइप आपको अगर आपको अपने कर रहा तो आप उसमें कभी अच्छे नहीं पाऊगे आल के बचे की इनटी वाइब करने में और वाओं पीवार पीपल करते में अपने परिवार ते प्रिवारा से सीखता है उस Romeo कहाई टूव जाता है तो आप्ड़ को कि यह पर दोस्ते हों, घुछ भी मैं शेयर करते हूं काुछ नोजा एलनकी कःते हैं यहीं से बाराइष उनका मॉरिल कमसहें देख देखंग के वने सी कुछ पूर्ट अचुल कि त्रू हं मैं टीचर्स भी काफी जादा अची है, हमेशा सपोर्टिव रही है, हमेशा अकॉमिडेटिंग रही है काफी उन्हों ने मुझे अंकारिज किया है, अपर्चुनिटीस के बारे में बताया है, मैं नाशनल लेवल पर डिबेटिंग करती हूँ तो हमारी स्कूल में डिबेट क्लब वा था जब हम एंध क्रेट में थे तो वहां से मुझे देबेटिंग के बारे में पता चला, मुझे पता चला की आर्गूमेंट कैसे बनाते है, जब मैं अच्छा करने लगी तो मैं इसकूल के तरफ से ही काफी सारे डिबेट कॉमपिटि यहां, हमारे वीवर्स हैं इस वतों है क्योंकि मैंने रेलाइस के में प्रॉब्लम स्टेम्स फिलिंग कि जैसे मान लों किसी ने कुछ बहार फिख दिया, वैसे लिटर कर दिया उनने लगते है कि हमें क्या फरक पड़ रहा है, यह हमारा थोड़ी ना, यह तो बहार की सराउंटिंग्स है इस बिकर्श फिल कि वह हमारा ने, वह अपना पन नहीं आता है उनके अंदर, तो इसलिए कि पूरी एर्थ हमारी एर्थ है गुड़ लग कहना चाहेंगे आपको की भविश्य में आप बहुत जादा काम्याबी हासिल करें और अपने तमाम दर्शकों से भी हम यही कहना चाहेंगे कि जो एक अच्छी सोच लेकर सुहानी समाज के बीच में आई है उसको आप प्रोच साहन जरूर देंगे आप भी जानेंगे कि गाये के गोबर से क्या कुछ नहीं किया जा सकता है और अगर इतना चाइडिया कोई बच्चा लेकर आता है तो हम इतने बड़े हैं इतनी अच्छी हमारी सोच है तो क्यों ना उसको हम आगे और जादा प्रोच साहन दें तो फिलहाल आप से चाहेंगे इजाज़त नमस्कार